आज इस वीडियो मों सेखेंगे कि किस तरह हम MSWord के insert tab में signature line और date and time option का use कर सकते हैं तो चलिए सुरू करते हैं, तो just हम यहाँ पास MSWord open कर लिए, अब यहाँ पास signature line और date and time option insert tab में show करेगा तो just हम यहाँ पास insert tab में गया और यहाँ पास देखिए हमारे पास show करता है क्या signature line और date and time तो signature line का use क्या है कि जैसे हम कुछ format ready करके रखे हैं, कोई later ready करके रखे हैं, तो just हम नीचे क्या कर सकते हैं या कहीं भी signature के लिए हम message दे सकते हैं कि इनका signature यहाँ पास लगेगा, ठीक है उनके बारे में हम वहाँ पास message दे सकते हैं, जैसे हम यहाँ पास matter एक ready कर लेते हैं से वान के चले कि यहां पास हमारे पास एक लेटर है अब यहां पास हमको बताना है कि यहां पास जो भी प्रिंस्पल हो गया या जो भी डारेक्टर हो गया या जो भी कंपनी हो गया उनका यहां पास सिगनेचर लगेगा यहां पास हमको एक मैसेज देना है तो उसके लिए ज यहां पास क्या नाम होना चाहिए, यहां पास डाल देते हैं, जैसे Mr.Punkas-Gupta, यहां यहां पास नाम डाल दिये, ठीक है, और नीचे यहां स्टेसें कर देते हैं, यहां पास Director, ठीक है, अगर मांचलों कोई Principal होते हैं, तो Principal, यहां Company को कुछ नाम होता तो भी आपकर सकते हैं नीज आपस जैसे हम यहां Director डाल दिये अर जिस्ट यहां कर दिये ओके तो देखें आपस हमारे पास यह आचू कहा मैसे ठीक है जैसे आपस Mr.Pankaj गुपत्र नीचे यहां सो करा है डारेक्टर अब यहां पास जो X का कर लएते हैं इसके बाद यहां देखे पोजीशन हो कर रहा है पोजीशन में जाएंगे और यहां पास क्लिक यहां पास पोजीशन आ गया इसको थोड़ा सा नीचे में हमको जैसे student का signature देना है या किसी और इसका भी signature देना है तो इसका भी message दे सकते हैं तो फिर सब यहां पास insert में गए और signature line में ही और यहां से फिर से Microsoft Office signature line पे click करेंगे और यहां पास देंगे तो जैसे हम देते हैं हम पास क्या student signature student signature यह दे दिये ओके तो देखिए हमारी पास student signature का message यहां पास आ चुका इसको भी simple select किये format में गये और यहां पास हम चल जाएंगे rap tax में in front of tax कर देंगे ठीक है इसको भी just हम आगे पिछे जहां भी move करना होगा जहां भी adjust करना होगा इसको कर सकते हैं ठीक है तो यहां पास हम हमारे पास message हो कर दे कि यहां पास जैसे मांग चल लिए director का signature हो जाएगा और यहां पास जो भी student होंगे उनका signature हो जाएगा यह हमरे पास क्या हुआ signature line ठीक है अब हम देखते हैं कि date and time option का कैसे use कर सकते हैं जैसे मांग के चल लिए कि हम यहां पास यह करता है अब यहां पा तो यहां पास अलग-अलग format आजा कि किस format आपको date and time insert करना है ठीक है तो जैसे हम यहां सो कोई format चूज कर लेते हैं जैसे हम format ले लिए जिसमे date भी है और timing भी है इसको select किये ok किये तो देखिए हमारे पास date and time आ चुगा यह कहीं और चाहिए जैसे मानक चले हम यहां पास क कर सा रग कहीं और रख लेते हैं जैसे यहां पास हम कर सा रख है और यहां हमको date and time insert करना है तो फिर सहम इंसाट में गया date and time में क्लिक करेंगे और फिर से यहां सा कूई format अपना शूज करेंगे किस format में चाहिए जैसे फिर सा हम यहां पास जैसे यह फॉर्मेट एक बार कर कर दिये एक तो यह हमारे पास हो गया क्या date and time अब इस date and time को हम shortcut तरीके से भी insert कर सकते हैं जैसे हम यहाँ पास हमको यहाँ पास जैसे date insert करना है तो इसके लिए एक shortcut है alt shift d Alt Shift D करेंगे तो यहाँ पास देखें हमारे पास क्या होगा यहाँ पास, date insert हो गया, ठीक है, उसी तरह भानिके लिए हमको timing insert करना तो Alt बटन दबाना है, Shift बटन दबाना है और T करना है, तो देखिए आपस हमारे पास क्या हो गया, time भी insert हो चुगा, तो इस तरीके समलोग क्या कर सकते हैं, कि MS Word के insert time में signature line और date and time जो option है, इसको यूज़ कर सकते हैं, तो आई यूप ये वीडियो को समझ में आ गया कर अच् subscribe करें, thank you